आपके दिमाग में थोड़ा सा भी ये आया कि भिंडी जो है वो हम दूध के साथ भी बना सकते हैं, पर मेरे दिमाग में आया है कि मैं जो भिंडी आज मैं बनाऊंगी उसमें मैं दूध का इस्तेमाल करूंगी, जो यूट्यूब पे शायद पहली बार ही होगा जो मैं आपके लिए video लेकर आई हूँ। तो अगर आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखनी है तो प्लीज़ से प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिएगा बनाना स्टार्ट करते हैं दूध वाली भिंडी। तो देखिएगा मैंने ये आधा किलो भिंडी ली है जो बिल्कुल ताज़ी है और एकदम हरी हरी है। तो चलिएगा अब हम इसको काट लेते हैं अच्छी तरीके से। तो देखिएगा नॉर्मली जो सब भिंडी काटते हैं वो इस तरीके से एक एक करके काटते हैं, जिस तरीके से मैं भी आपको काट के दिखा रही हूँ। अगर आपको बिल्कुल ही ज़्यादा इजी वे में काटनी है ना भिंडी तो आप इस तरीके से काटना कि आप बिल्कुल जो उसकी जो ऊपर की कैप होती है ना वो एक वो तीन चार आप भिंडी लें इस तरीके से हाथ में और इस तरीके से तीन चार भिंडियों को एक ही साथ आप काट सकते हैं, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि एक एक भिंडी काटना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आप भी इसी तरीके से पूरी मुट्ठी बनाकर इस तरीके से मुट्ठी में बहुत सारी भिंडियाँ लेकर इस तरीके से काट सकते हैं। तो चलिएगा मैंने एक मोटे तले की कढ़ाई ले रही है और मैं आज भिंडी बनाने के लिए सरसों का तेल का यूज़ कर रही हूँ। तो देखिएगा मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। इसमें मैंने एक चम्मच मोटा वाला जीरा डाल दिया है, पाँच से छः मैंने इसके अंदर हरी मिर्च डाल दी है काट के। तो चलिएगा मैं इसको अच्छी तरीके से भून लेती हूँ। तो देखिएगा मैंने एक ये बड़ी प्याज ली है जिसको मैंने लंबे लंबे पीसेस में काट लिया है। अगर प्याज छोटी है आपके पास तो आप दो प्याज भी ले सकते हैं। मेरे पास काफ़ी बड़ी प्याज थी तो मैंने एक ही प्याज का यूज़ किया है आधा किलो भिंडी के अंदर। काफ़ी अच्छी प्या, बड़ी प्याज थी तो आप अपने अनुसार ले सकते हैं इसके अंदर प्याज। तो देखिएगा प्याज जो है वो अच्छी तरीके से भुन गई है। हमको बस इतनी ही प्याज भूननी है, ज़्यादा हमको इसको बिल्कुल डार्क ब्राउन नहीं करना है। तो चलिएगा हम इसके अंदर मिर्च डाल देते हैं, लाल मिर्च। तो मैं इसके अंदर एक एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, दो चम्मच मैंने इसके अंदर धनिया का पाउडर और एक चम्मच मैंने इसके अंदर हल्दी पाउडर डाल दिया है। नमक हम इसके अंदर स्वाद अनुसार डाल लेंगे। तो मैंने इसके अंदर एक चम्मच नमक का यूज़ किया है, आप अपनी भिंडी के अनुसार इसमें नमक का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिएगा अब हम इन सारे मसालों को बिल्कुल खुशबू आने तक अच्छे तरीके से भून लेंगे। जब तक खुशबू नहीं आ जाती। तो देखिएगा मैंने ये तीन टमाटर लिए हैं जिनको मैंने थोड़ा सा रफली चॉप कर लिया है, मतलब मोटा मोटा काट लिया है। आप चाहें तो टमाटरों को पीस भी सकते हैं, अगर आपको पीसना नहीं है तो आप इसी तरीके से टमाटरों को काट सकते हैं जिस तरीके से मैंने काटा है, क्योंकि जब हम इसके अंदर दूध डाल के पकाएंगे तो ये आराम से गल जाएंगे और आराम से सारे टमाटर जो हैं वो कुट जाएंगे। तो चलिएगा मैंने ये एक गिलास दूध लिया है जिसको मैं हल्का हल्का डाल के इस तरीके से चलाती रहूँगी, क्योंकि दूध जो है वो फट जाता है। तो जब भी हम दूध दूध को मसाले के अंदर डालें तो आप हमको दूध को मतलब जो मसाला हम मसाला है उसे हमें एकदम से चलाते रहना है ताकि दूध जो है वो फट ना जाए। तो चलिएगा अब जितना बचा हुआ दूध है अब मैं उसको भी डाल दूँगी। तो चलिएगा अब मैं सारे मसाले को इसी तरीके से मिला लूँगी।
तो अभी लग रहा होगा ना कि कितनी अजीब सी सब्ज़ी बनेगी, पर नहीं, ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिएगा, पाँच से दस मिनट के बाद मसाला जो है वो अच्छी तरीके से भुन चुका है, आप देख ही सकते हैं। जो तेल है बिल्कुल ऊपर सरफेस पे आ गया है, ऊपर की सतह पर आ गया है। और टमाटर जो हमने इतने बड़े बड़े काट के डाले थे वो भी अच्छे से कुट चुके हैं। आप देख ही सकते हैं कितना ही ज़्यादा अच्छा मसाला जो है बनकर तैयार हुआ है और दूध भी बिल्कुल फटा नहीं है। तो चलिएगा, ये जो मैंने भिंडी काट के रखी थी, अब हम इसके अंदर ये भी ऐड कर देंगे। यकीन मानिएगा, ये ये भिंडी जो है वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती हैं। आप एक बार इसको बनाकर अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके बच्चों को या फिर आपके हस्बैंड को या फिर आपके घर में जो भी फैमिली मेम्बर्स हों, उनको भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। और अगर आपके घर में एकदम से मेहमान आ जाएँ तब भी आप इसको इसको बनाकर आराम से खिला सकते हैं। तो चलिएगा, इसी तरीके से मैं सारे मसाले को इसके ऊपर लपेट दूँगी। अच्छे से मैं पहले इसको भून लूँगी तीन से चार मिनट के लिए इसी तरीके से, और हमें इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना। तो चलिएगा, अब हम भिंडी को जो है अच्छे से ढक के रख देते हैं और हम इसे बीच बीच में अच्छे से चलाते रहेंगे। तो देखिएगा, पाँच से सात मिनट के बाद मैंने भिंडियों को उगाड़ के देखा है तो कितना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है बिल्कुल देखने में, और जो तेल है वो भी बिल्कुल सरफेस पे आ चुका है। तो जब तक बिल्कुल भिंडी जो नीचे से नहीं लगने लगे ना, मतलब जब तक नीचे से ना लगने लगे, बिल्कुल इस तरीके से ना हो जाए जैसे रबड़ी नहीं होती है वो एकदम से नीचे से लगने लगती है, तब तक आपको भिंडी को जो है अच्छे तरीके से पकाना है। तो देखिएगा, भिंडी जो है वो अच्छी तरीके से गल चुकी है। अब मैं इसी तरीके से इसको अच्छी तरीके से भून लूँगी। मतलब मैं अब इसके ऊपर जो है वो नहीं डाल ढकूँगी प्लेट, क्योंकि हम जितना इसके ऊपर प्लेट ढकेंगे ना तो उतने जितना ये लेस जो बनता है ना वो इसलिए बनता है इसमें ज़्यादातर। तो भिंडी को जितना हो सके पाँच मिनट के लिए ढकें और उसके बाद उघेड़ कर ही पकाएं, मतलब इसको हटा, प्लेट को हटा कर ही इसको पकाएं, क्योंकि ये वैसे ही पक जाती है। तो चलिएगा, अब हम इसको सर्व करते हैं। तो मैंने रख दिया है इसको पाँच मिनट के लिए ढक के ढक के। तो देखिएगा कितनी ज़्यादा टेस्टी और एकदम मज़ेदार, देखने में भी कितनी ज़्यादा सुंदर और खाने में एकदम लाजवाब भिंडी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी हैं। आप इसे पूड़ी के साथ या पराठे के साथ किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना और कमेंट बॉक्स में बताना कि किस कैसी बनी है। बिल्कुल ये यूट्यूब पर पहली बार आई है दूध वाली भिंडी जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिएगा, अब आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट video में बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी video के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.